अब सुनते हैं Dev द्वारा रचित सवैया और कवित्त, पृष्ठ संख्या 19 से 25 तक। Dev. Dev का जन्म उत्तर प्रदेश के इटावा में सन 1673 में हुआ था। उनका पूरा नाम देवदत्त द्विवेदी था। Dev के अनेक आश्रयदाताओं में औरंगज़ेब के पुत्र आज़म शाह भी थे, परंतु Dev की सबसे अधिक संतोष और सम्मान उनकी कविता के गुणग्राही आश्रयदाता भोगीलाल से प्राप्त हुआ। उन्होंने उनकी कविता पर रीझ कर लाखों की संपत्ति दान की। उनके काव्य ग्रंथों की संख्या बावन से बहत्तर तक मानी जाती है। उनमें से रस विलास, भाव विलास, काव्य रसायन, भवानी विलास आदि Dev के प्रमुख ग्रंथ माने जाते हैं। उनकी मृत्यु सन सत्रह सौ सड़सठ में हुई। Dev रीतिकाल के प्रमुख कवि हैं। रीतिकालीन कविता का संबंध दरबारों, आश्रयदाताओं से था। इस कारण उसमें दरबारी संस्कृति का चित्रण अधिक हुआ है। Dev भी इससे अछूते नहीं थे, किंतु वे इस प्रभाव से जब जब भी मुक्त हुए, उन्होंने प्रेम और सौंदर्य के सहज चित्र खींचे। आलंकारिता और श्रृंगारिकता उनके काव्य की प्रमुख विशेषताएँ हैं। शब्दों की आवृत्ति के ज़रिए नया सौंदर्य पैदा करके उन्होंने सुंदर ध्वनि चित्र प्रस्तुत किए हैं। यहाँ संकलित कवित्त सवैयों में एक और जहाँ रूप सौंदर्य का आलंकारिक चित्रण देखने को मिलता है, वहीं दूसरी ओर प्रेम और प्रकृति के प्रति कवि के भावों की अंतरंग अभिव्यक्ति भी। पहले सवैये में कृष्ण के राजसी रूप सौंदर्य का वर्णन है, जिसमें उस युग का सामंती वैभव झलकता है। दूसरे कवित्त में बसंत को बालक रूप में दिखाकर प्रकृति के साथ एक रागात्मक संबंध की अभिव्यक्ति हुई है। तीसरे कवित्त में पूर्णिमा की रात में चाँद तारों से भरे आकाश की आभा का वर्णन है। चांदनी रात की कांति को दर्शाने के लिए Dev दूध में फैन जैसे पारदर्शी बिंब काम में लेते हैं, जो उनकी काव्य कुशलता का परिचायक है। सवैया। पायनि नूपुर मंजु बजें, कटि किंकिनी के धून की मधुराई, सांवरे अंग लसे पट पीत, ये हुल से बनमाल सुहाई। माथे किरीट बड़े दृग चंचल, मंद हसी मुख चंद जुन्हाई। जय जग मंदिर दीपक सुंदर, श्री ब्रज दूल्ह Dev सहाई। कवित्त।
डार द्रुम पलना बिछौना नव पल्लव के, सुमन झिंगूला सोहे तन छवि भारी दे। पवन झुलावे के की कीर बतरावे Dev, कोकिल हलावे हुलसावे कर तारी दे। पूरित पराग सो उतारो करे राई नोन, कंज कली नायिका लतान सिर सारी दे। मदन महीप जू को बालक बसंत ताही, प्रातः जगावत गुलाब चटकारी दे। कवित। फटिक सिलानी सो सुधारियो सुधा मंदिर, उदधि दधि को सो अधिकाई उमगे अमंद। बाहर ते भीतर लो भीत न दिखे Dev, दूध को सो फैन फैलियो आँगन फरस बंद। तारा सी तरुणी तामे ठाणी झिलमिली होती, मोतिन की ज्योति मिलियो मल्लिका को मकरंद। आरसी से अंबर में आभा सी उजारी लगे, प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद। प्रश्न अभ्यास। एक, कवि ने श्री ब्रज दूल्ह किसके लिए प्रयुक्त किया है और इन्हें संसार रूपी मंदिर का दीपक क्यों कहा है? दो, पहले सवैये में से उन पंक्तियों को छांट कर लिखिए जिनमें अनुप्रास और रूपक अलंकार का प्रयोग हुआ है। इन पंक्तियों का काव्य सौंदर्य स्पष्ट कीजिए। पायन नूपुर मंजु बजें, कटी किंकिनी के धून की मधुराई, सांवरे अंग लसे पट पीत, हिये हुलसे बनमाल सुहाई। चार, दूसरे कवित के आधार पर स्पष्ट करें कि ऋतुराज बसंत के बाल रूप का वर्णन परंपरागत बसंत वर्णन से किस प्रकार भिन्न है। पांच, प्रातः जगावत गुलाब चटकार दे, इस पंक्ति का भाव स्पष्ट कीजिए। छह, चांदनी रात की सुंदरता को कवि ने किन-किन रूपों में देखा है। सात, प्यारी राधिका को प्रतिबिंब सो लगत चंद, इस पंक्ति का भाव स्पष्ट करते हुए बताएँ कि इसमें कौन सा अलंकार है। आठ, तीसरे कवित्त के आधार पर बताइए कि कवि ने चांदनी रात की उज्ज्वलता का वर्णन करने के लिए किन-किन उपमानों का प्रयोग किया है। नौ, पठित कविताओं के आधार पर कवि Dev की काव्यगत विशेषताएँ बताइए।
रचना और अभिव्यक्ति। दस, आप अपने घर की छत से पूर्णिमा की रात देखिए और उसके सौंदर्य को अपनी कलम से शब्दबद्ध कीजिए। पाठ्येतर सक्रियता। भारतीय ऋतु चक्र में छह ऋतुएँ मानी गई हैं। वे कौन-कौन सी हैं? ग्लोबल वार्मिंग के कारण ऋतुओं में क्या परिवर्तन आ रहे हैं? इस समस्या से निपटने के लिए आपकी क्या भूमिका हो सकती है? शब्द संपदा। मंजू अर्थात सुंदर, कटी अर्थात कमर, किंकिनी यानी करधनी, कमर में पहनने वाला आभूषण, लसे अर्थात सुशोभित, हुलसे अर्थात आनंदित होना, किरीट यानी मुकुट, मुखचंद यानी मुख रूपी चंद्रमा, जुन्हाई अर्थात चांदनी, द्रुम यानी पेड़, सुमन झिंगुला अर्थात फूलों का झबला, ढीला ढाला वस्त्र, केकी अर्थात मोर, कीर यानी तोता, हलावे हुलसावे यानी हलावत और बातों की मिठास, उतारो करे राई नोन यानी जिस बच्चे को नजर लगी हो उसके सिर के चारों ओर राई नमक घुमाकर आग में जलाने का टोटका, कंजकली यानी कमल की कली, चटकारी अर्थात चुटकी, फटिक अर्थात प्राकृतिक क्रिस्टल, सिलानी यानी शिला पर, उदधि अर्थात समुद्र, उमगे अर्थात उमड़ना, अमंद यानी जो कम न हो, भीति अर्थात दीवार, मल्लिका यानी बेले की जाति का एक सफेद फूल, मकरंद अर्थात फूलों का रस, आरसी अर्थात आईना। यह भी जाने कवित्त वर्णिक छंद है। उसके प्रत्येक चरण में इकतीस इकतीस वर्ण होते हैं। प्रत्येक चरण के सोलहवें या फिर पंद्रहवें वर्ण पर यति रहती है। सामान्यतः चरण का अंतिम वर्ण गुरु होता है। पायनी नूपुर के आलोक में भाव साम्य के लिए पढ़ें। सीस मुकुट कटि काछनी, कर मुरली उर्माल, यो बानक मो मन सदा, बसो बिहारी लाल। बिहारी। रीतिकालीन कविता का वसंत ऋतु का एक चित्र यह भी देखिए।
कूलन में, केली में, कछारन में, कुंजन में, क्यारिन में कलिल कलीन किलकंत है। कहे पद्माकर परागन में, पौनहु में, पातन में, पिक में पलासन पंगत है। द्वारे में, दिसान में, दुनी में, देश देसन में, देखो दीप दीपन में दीपत दिंगत है। बीथिन में ब्रज में, नबेलिन में, बेलिन में, बनन में, बागन में बगरियो बसंत है। पद्माकर।